Title, tag, Description सारा कुछ मेंशन करता है, करते हैं आप। आपका वीडियो जो है फिर भी रैंक नहीं कर रहा है, व्यूज फिर भी नहीं आ रहे, इंप्रेशन यूट्यूब आपके वीडियो का नहीं भेज रहा है। तो यहाँ पे देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगी है, आपको क्या करना है सारा कुछ आज हम बता देंगे आपको। लेकिन अगर बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा आपने देख लिया ध्यान से तो 2024 में आपको ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि हम पूरी मेहनत से आपके लिए तरीके निकाल कर लाते हैं कैसे आपका चैनल बूस्ट हो जाए और कैसे आपके वीडियोस पर व्यूज आना स्टार्ट हो जाए। सारा कुछ हम सिखाते हैं कैसे वीडियो की रीच ज़्यादा लोगों तक आप भेज सकें। लेकिन आपको सीखना है तो वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और जो अधूरा छोड़कर चला जाएगा कभी नहीं सीख पाएगा। और एक तारीख से हम प्रमोशन करना चालू कर रहे हैं, बारी बारी से सभी का प्रमोशन करेंगे और सभी को लाइव से ज्वाइन होना है, सभी को मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखना है, जिससे जब हम प्रमोशन स्टार्ट करें तो आप लोग को उसका नोटिफिकेशन मिल सके, आपको सूचना मिल सके। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए चलते हैं टॉपिक की ओर। आप title सही से डालते हैं, Tag सही से डालते हैं और Description में कीवर्ड्स भी बहुत सही से आप डालते हैं और क्या करते हैं, थंबनेल भी बहुत अच्छा बनाते हैं, फिर भी आपके वीडियोस पर व्यूज़ नहीं आ रहे, क्या प्रॉब्लम है? सारा कुछ आज हम बताएंगे आपको कि क्या दिक्कत है, कैसे आप देख सकते हैं क्या प्रॉब्लम है और किस तरीके से आप अपने वीडियो को बूस्ट कर सकते हैं, चैनल को बूस्ट कर सकते हैं, जिससे आपके चैनल पर ज़्यादा रीच आए। क्या करना है सारा कुछ आप करके देख लिए हैं, फिर भी नहीं हो रहा है, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने चैनल कीवर्ड्स आज हम लास्ट में बत, लास्ट बता रहे हैं, समझ लीजिए, आज के बाद हम ये बताना बंद कर देंगे। आज जो नहीं सीखा समझ लो कभी सीख ही नहीं पाएगा, क्योंकि सभी यूट्यूबर्स नहीं चाहते हैं, जो बड़े यूट्यूबर्स हैं वो नहीं चाहते हैं आप ग्रो हो जाएं, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है यूट्यूब पर। आपने देखा होगा आपके आसपास कितने यूट्यूबर हैं, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, उसमें आपको ग्रो होना बहुत कठिन काम है। अगर ज्ञान नहीं है तो नहीं ग्रो कर पाओगे, इसीलिए सीखना बहुत ज़रूरी है अगर ग्रो करना है अपने चैनल पर। तो आपको करना क्या है, अपने चैनल कीवर्ड्स को बहुत सावधानी से समझना है और जो भी कैटेगरी आपकी है, चाहे टेक हो, चाहे ब्लॉगिंग करते हो, चाहे फूड से रिलेटेड हो, चाहे आपकी गेमिंग हो, कोई भी कैटेगरी हो, ध्यान से समझना, आप अपने चैनल पर फॉलो करना इसको। देखिए हम क्रोम ब्राउज़र पर वाईटी स्टूडियो को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम चैनल कीवर्ड्स की सेटिंग पर आ जाएंगे। अब हमें यहाँ पे करना क्या है, देखिए यहाँ पे आपके चैनल वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे चैनल वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चैनल कीवर्ड्स में हम आ गए हैं, सॉरी चैनल हम्म, देखिए यहाँ पे हमने जूम करके रखा है और हम आपको पहले तो आपको दिखा रहे हैं कि हमने कैसे अपने चैनल में कीवर्ड्स डाल रहे हैं, कैसे हमने डाले हैं जिससे हमारा वीडियो आप तक पहुंच रहा है। इसको बहुत ध्यान से समझ लेना आप। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि गलत तरीका बताते हैं, पहले हम उसको फॉलो करते हैं उसके बाद आपको बताते हैं। देखिए हमने कौन से कीवर्ड्स डाली है, सारे कीवर्ड्स आपको देखो शो हो रहे हैं, आप देख सकते हैं कौन से कीवर्ड्स हमने यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। आप सारे कीवर्ड्स देख लें, पहले हम दिखा रहे हैं आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है, अब समझिए। सबसे पहले आपको समझना है, यहाँ पे सबसे पहले आप अपने चैनल का नाम लिखना है। अपने चैनल का नाम जो भी नाम है, नाम चैनल का आपका सही होना चाहिए। ये नहीं आपने अपने चैनल का नाम रख दिया और उसमें नाम लिख दिया और जो सिंबल्स आते हैं वो लगा दिए या नंबर लिख दिए, गिनतियाँ लिख दी, इनको नहीं लिखना है। आप ये सबसे बड़ी गलती करते हैं अपने चैनल का नाम रखने में। आप अपने चैनल का नाम यूनिक रखिए जिससे हर कोई आपके चैनल को सही से सर्च कर पाए। क्या करते हैं, चैनल के नाम को सही से रखना है, यूनिक नाम रखना है, या तो अपना नाम रख लीजिए या आप जिससे रिलेटेड चाहें उसका नाम रखिए। गिनती या कोई फाउंट नहीं यूज करना है, सिंबल स्पेशल करेक्टर वो भी नहीं आपको फॉलो करना है, नहीं लिखना है। उसके बाद अपने चैनल के कीवर्ड्स को इसमें डालने के बाद फिर आपको क्या करना है, अपने कैटेगरी से रिलेटेड 2024 में आपको ग्रो होना है तो इसको करना ही पड़ेगा। अगर अपने चैनल को ज़्यादा लोगों तक रीच पहुंचाना चाहते हो तो इसको 100% करना पड़ेगा। अपने कैटेगरी से रिलेटेड, अपने कैटेगरी से रिलेटेड जो आपके यूट्यूबर हैं, बड़े यूट्यूबर्स हैं, उनके चैनल के नाम को आपको कॉपी करना है, उनके चैनल के नाम के यहाँ डालना है कीवर्ड। बड़े क्रिएटर आपके कैटेगरी में जैसे ब्लॉगिंग में रख लीजिए, विजय रिया हो गए, शिवानी कुमारी ऑफिशियल हो गई, जैसे कई ऐसे क्रिएटर्स हैं ब्लॉगिंग से रिलेटेड, तो उनके चैनल के कीवर्ड्स आपको डालने हैं। अगर आप फूड से रिलेटेड बनाते हैं तो आपको फूड से रिलेटेड जो आपके चैनल बड़े हैं उनके चैनल के नाम लिखना है। या आप टेक से रिलेटेड हैं तो टेक से रिलेटेड में क्या लिखना है, जैसे मनोज डे हो गए, बहुत सारे ऐसे बड़े क्रिएटर्स हैं, जुन्नू के टेक, बहुत से ऐसे क्रिएटर्स हैं, उनके नाम यहाँ पे लिखना है। आपको ये सारे कीवर्ड्स लिखने के बाद फिर आपको सर्चेबल कंटेंट जो होते हैं उन कीवर्ड्स को भी यहाँ पे मेंशन करना है और बार बार यहाँ पे छेड़खानी नहीं करनी है। ये नहीं आज हमने कीवर्ड डाल दिए और चार दिन बाद फिर उन कीवर्ड्स को फिर से हम चेंज कर रहे हैं। बार बार चेंज करेंगे कीवर्ड्स, चैनल पे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ेगा, आपका चैनल ग्रो नहीं हो पाएगा। क्या करना है, आज अभी इन कीवर्ड्स को आप सही से मेंशन कर लीजिए, उसके पास उसके बाद इसमें कोई छेड़खानी नहीं करनी है, बस वीडियो अपलोड करना है और रेगुलर करना है, उसके बाद कुछ नहीं करना है।
और, और कौन से सर्चेबल कीवर्ड्स कौन से डालना है, देखिए हम पहले अपने में दिखा रहे हैं, हमारे में टेक्स्ट से रिलेटेड है तो हमने कौन से कीवर्ड्स डाले हैं। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे पड़ा हुआ है science and technology tips and tricks, क्योंकि हम यूट्यूब से रिलेटेड, फेस, फेसबुक से रिलेटेड यहाँ पे आपको जानकारी देते हैं तो हमने ये लिख दिया। और क्या लिखा है, और हमने लिखा है science and technology, top tech ten news, technology, और जो भी हमारे क्रिएटर्स हैं उनके भी हमने चैनल के कीवर्ड्स डाल रखे हैं। इतने आपको कीवर्ड्स यहाँ पे डालने हैं और डालने के बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद फिर आपको देखना है कैसे आपका चैनल बूस्ट होता है, लेकिन आज ही इनको करना है आपको। उसके बाद आपको कुछ इसमें चैनल में कोई छेड़खानी नहीं करनी है। फिर आपको सीधे वाईटी स्टूडियो को चेक करना है कि आपके जब भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं कि रीच कितनी जा रही है, व्यूज नहीं रीच कितनी जा रही है। रीच कैसे देखना है, वाईटी स्टूडियो को ओपन करेंगे और हम एक वीडियो को ओपन करते हैं, किसी भी वीडियो को हम ओपन कर ले रहे हैं और नीचे फिर से हम टैब करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे कि रीच, रीच किसे कहते हैं आज हम बता दें, नहीं जानते हैं, अगर जानते हैं फिर भी देख लीजिए। और यहाँ पे देखिए रीच वाले सेक्शन पर जाएंगे, हमें सबसे पहले अपनी वीडियो की रीच देखना है कि रीच बढ़ रही है नहीं बढ़ रही है। देखिए इंप्रेशन जिसे कहते हैं छब्बीस सौ के, यानी छब्बीस सौ इसका इंप्रेशन इस वीडियो का यूट्यूब ने हमारी वीडियो का छब्बीस सौ लोगों के पास इंप्रेशन भेजा है। और इंप्रेशन यही देखिए यहाँ से चल रहा है, अब यहाँ से पूरा बराबर हो चुका है, यानी अब वीडियो इस पर डाउन हो गया है, व्यूज जाना बंद हो चुका है। तो हम दूसरी ट्रिक इस पर लगाएंगे अभी, क्योंकि हमने कई वीडियो में बताया है अगर वीडियो का व्यूज डाउन हो रहा है, रुक जा रहा है तो कौन सी ट्रिक फॉलो करना है। वीडियो पड़ी है चैनल पर, वहां पर देख सकते हैं जाकर, और Description में भी हम उसका लिंक दे देंगे। देखिए इंप्रेशन बहुत ज़रूरी है, जब भी वीडियो अपलोड करना उसके बाद आप चेक करना कि इसका इंप्रेशन कितना जा रहा है। इंप्रेशन लगातार बढ़ेगा देखना, अगर जो हमने कीवर्ड्स बताए हैं उनको अपने चैनल पर आपने फॉलो कर दिया, इंप्रेशन बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा और धीरे धीरे आपका इंप्रेशन इतना हाई हो जाएगा कि आपका चैनल बूस्ट हो जाएगा और फिर व्यूज आना स्टार्ट होने लगेंगे और यूट्यूब आपके चैनल को, आपकी वीडियो को प्रमोट करना शुरू कर देगा। ये जानकारी बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, इसीलिए हमने इस टॉपिक से रिलेटेड इस वीडियो को बनाने का निर्णय लिया था। आप तक इस जानकारी को हमने पहुंचाया। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना और अपने मित्रों के साथ शेयर करना, अपने फेसबुक पर इसको ज़रूर शेयर करना। अगर आप हमारे सपोर्टर हैं, हमारे व्यूवर्स हैं तो ज़रूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।